चलिए सर, आज ही लास्ट में टाइम बचेगा तो कर लेंगे, ठीक है ना। सामने मुझे कुछ और डिस्प्ले हो रहा था और यहाँ कुछ, चलिए कोई बात नहीं। हम बात कर रहे हैं सर, हमारा चैप्टर का नाम क्या है, आज पहले एक न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, that is redemption of debenture. Sir ध्यान से सुनिएगा, इसके अंदर थोड़ा सा लॉजिकल और थोड़ा ट्रिकी चैप्टर माना जाता है और बहुत बच्चों का इसमें डाउट रह जाता है कुछ ना कुछ लेके। तो पहले हम देख लेते हैं कि इसके अंदर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है, क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे इसको लेके, क्या-क्या टॉपिक्स इसमें हम पढ़ने वाले हैं और कौन-कौन से टॉपिक्स हमारे इंपॉर्टेंट रहता है जो कि एग्जामिनर बार-बार पूछता है। हम बात करेंगे क्या होता क्या है। एक है हमारा रिडम्पशन, रिडम्पशन lum-sum, एक है हमारा रिडम्पशन इन इंस्टॉलमेंट जिसको हम ड्रॉ ऑफ लॉट भी बोल देते हैं। एक है हमारा रिडम्पशन बाय कन्वर्जन, एक है हमारा sir redemption from open market. Basically हम, और लास्ट वन इंटरेस्ट, इंटरेस्ट। सर हम इस पूरे चैप्टर के अंदर इन कुछ टॉपिक्स के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। ये हमारे कुछ पांच टॉपिक हो गए, ठीक है ना, जो हम इसमें पढ़ने वाले हैं। पांच टॉपिक हैं जिसको पढ़ेंगे। इसका एक और नाम है, मैं लिख देता हूं, एक और नाम इसका पड़ जाता है हमारा सिंकिंग फंड, सिंकिंग फंड एक और नाम पड़ गया इसका, दैट इज सिंकिंग फंड। तो ये हमारे एप्लीकेशन चलिए, तो ये हमारे कुछ टॉपिक्स हैं जो कि हम चार टॉपिक्स हैं जो हम कवर करेंगे और आपके बुक्स में इसके अलावा कोई भी टॉपिक्स नहीं है for chapter redemption of debenture. चलिए आ जाइए सर, हम इस टॉपिक को मैच भी करेंगे। Sir redemption, redemption of debenture. सबसे पहले सर रिडम्पशन का मतलब क्या होता है? बड़ी सिंपल सी बात है, रिडम्पशन का मतलब होता है पैसा वापस करना। एक तो ये मतलब हो गया पैसा वापस करना, अगर मैं अपने लैंग्वेज में बोलूं, या फिर बोल सकते हो डिबेंचर वापस खरीदना, खरीदना, परचेज ऑन डिबेंचर, अपने डिबेंचर को खरीद लेना। एक एग्जांपल से समझो, जैसे मान लो एक X Y Z limited company है, इसने क्या करा, इशू कर दिया डिबेंचर, इशू कर दिया सर डिबेंचर। कितने डिबेंचर इशू कर दिए सर? मान लेते हैं सपोज करो पाँच हजार डिबेंचर इशू कर दिए। किसको इशू करें? ये रहा पब्लिक, इसको इशू कर दिया। जब कंपनी डिबेंचर इशू करती है ना, तो कंपनी के ऊपर ना दो कानून है जो बहुत ध्यान रखता है, कंपनी के ऊपर निगरानी रखता है, एक तरीके से वॉच करता है। एक है कंपनी लॉ और दूसरा एक और है सेबी। आपने नाम सुना होगा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड्स में, बिजनेस स्टडी में अपने security exchange board of India SEBI. ये दोनों कंपनी के ऊपर बहुत ध्यान रखते हैं। कंपनी के अपने अलग रूल्स हैं, अपने अलग लॉज हैं। कंपनी बोलती है भैया ऐसे होना चाहिए, और सेबी के अपने अलग लॉज हैं। बेचारा ये कंपनी बीच में फंस जाता है, भाई मैं तेरी बात मानूं कि तेरी। तो ऐसे सिचुएशन में ये कुछ ऐसा मिला के दोनों की बात जिसमें मानी जाए वो काम करती है कंपनी हमेशा, ठीक है। जैसे सपोज करो इसने बोला कि भाई दस परसेंट खरीद सकते हो, कम से कम दस परसेंट खरीदना है। इसने बोला भैया कम से कम आप जो है सपोज करो कम से कम आप दस परसेंट डी आर आर है, दस परसेंट बना सकते हो। इसने बोला पचास परसेंट बनाना है आपको कम से कम, ये कम से कम है, मैक्सिमम तो नहीं है। तो अब हम अगर बीस यहाँ पे बना दे तो कोई दिक्कत नहीं है, तो हम पचास ही बना देंगे, तो इसकी बात भी मानी गई।
कि कम से कम दस बोला, हमने तो पचास बनाया, और इसने बोला कम से कम पचास, तो हमने तो पचास बनाया ही, तो दोनों की बातें मानी गई। तो हमें इस तरीके से ना कुछ काम मिला के करना पड़ता है, इनके साथ ना मिलजुल के काम हमें करना पड़ता है। अब कंपनी लॉ क्या कहता है कि भैया आप जो डिबेंचर इसको दे रहे हो ना, जिस व्यक्ति को डिबेंचर दे रहे हो, आपको एक समय सीमा है जिसके अंदर इससे वापस लेना है, दैट इज ट्वेंटी ईयर। बीस साल के अंदर अंदर इसके पैसे आपको लौटाने मस्ट हैं, लौटाने ही लौटाने पड़ेंगे। और कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी, मैं भी बताऊंगा कौन कौन सी कंपनी, उनके लिए आपको समय बढ़ा के तीस साल कर दिया गया है। तो हमें जब इसके पैसे लौटाने हैं, आज मुझे इससे पांच हजार डिबेंचर के पैसे मिले आज की डेट पे, लेकिन ठीक कुछ समय बाद मुझे ये पैसा इसको वापस देना है। तो जब हम इसको पैसा वापस देने जाते हैं ना, इस प्रोसेस को बोलते हैं रिडम्पशन, यानी डिबेंचर होल्डर के पैसे वापस देने। अब जब हम इसको पैसा देंगे तो हम इससे पूछेंगे भाई तू किस तरीके से पैसा लेना चाहता है, उसके मेथड्स हैं, उसके क्या है सर, मेथड्स हैं। भैया तू कैसे लेना चाहता है? नंबर वन, तू एक साथ पैसा लेना चाहता है यानी लमसम। नंबर दो, तू किस्तों में पैसे दूं क्या मैं तुझे हर साल, इंस्टॉलमेंट। नंबर चार, नंबर तीन, एक काम करते हैं तेरे डिबेंचर के बदले हम तुझे शेयर दे दें क्या, डिबेंचर के बदले तुझे क्या दे दें, शेयर दे दें क्या। नंबर चार, जब हमारा मन करेगा हम तुमसे डिबेंचर खरीद सकते हैं, वो हमारी मर्जी है, वो ओपन मार्केट हो जाता है। तो वही चीजें टॉपिक्स बन गई। तो देखो डिबेंचर को जब रिडीम करोगे तो हमारे चार मेथड्स हैं, दैट इज आप लमसम में उससे खरीद सकते हैं। लमसम में खरीदने का मतलब है कि भैया अगर हमने आपको पांच लाख रुपए आपसे लिए थे, पांच लाख रुपए लो, राम राम छुट्टी। दूसरा भैया मैंने आपसे पांच लाख रुपए लिया था तो अगले साल मैं एक दूंगा, फिर उसके बाद एक दूंगा, फिर उसके बाद एक दूंगा, ये प्रोसीजर रहेगा, दैट इज कॉल्ड इंस्टॉलमेंट। अगला है हमारा कन्वर्जन। कन्वर्जन का मतलब क्या है, डिबेंचर हम तुमसे ले लेते हैं, बदले में हम प्रेफरेंस शेयर दे देते हैं, बदले में हम इक्विटी शेयर दे देते हैं, या बदले में दूसरे टाइप का डिबेंचर दे देते हैं। पहले बारह परसेंट वाला डिबेंचर था, अब तेरह वाला दे देंगे हम, यानी बदले में डिबेंचर भी। ओपन मार्केट, ओपन मार्केट में मतलब कंपनी हमारा जब मर्जी करेगा ना, हम आपको प्रपोजल देंगे कि तुम अपने डिबेंचर क्या बेचोगे, इंटरेस्टेड हो तो बेचना, नहीं है तो नहीं बेचना। तो ये हो गया कौन सा, ओपन मार्केट। इंटरेस्ट की कैलकुलेशन एक अलग टॉपिक हो जाता है, उसके अकॉर्डिंग करेंगे। सर ब्लर ठीक कर दो, ब्लर ठीक है, एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। ठीक है, तो हाँ अब देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, बिल्कुल ठीक होगा, आई होप क्लियर है।
हाँ, इसी को ड्रॉ ऑफ लॉट बोलते हैं कि हम लॉट्स में करेंगे। जैसे बोलते हैं ना कि भैया क्या हुआ, कैसे सामान आएगा, भाई हम लॉट्स इंस्टॉलमेंट, वही बात होती है सारी, ठीक है, नाम अलग अलग है। और इसको जब लेजर बनाते हैं ना तो हम सिंकिंग फंड बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं हम? सिंकिंग फंड। एक बार फटाफट चेक करके बता दीजिए, एकदम ठीक है तो आगे बढ़ जाया जाए। सर ब्लर ठीक कर दीजिए, मैंने कर दिया, अभी तक कोई जवाब नहीं दे रहे जितने बच्चे लाइव हैं। हैंड रेज का ऑप्शन अभी काम नहीं कर रहा सर। आ, ब्लर आ रहा है, प्रियांशु कह रहे हैं सर ब्लर आ रहा है, आप एक बार चेक करना एप्लीकेशन पे कैसा है। सर क्लियर है, निकिता का कहना है क्लियर है, एक बार चेक कर लीजिए फिर हम आगे बढ़े। अभी तक हमने क्या सीखा सर? बड़ी छोटी बातें सीखी कि डिबेंचर को रिडीम करने के लिए हमें क्या चाहिए सर, हमें कितने मेथड्स हैं, हमने चार मेथड देखे हैं, ये पता होना चाहिए। सर ओके है, ओके है, ठीक है, चलो बढ़ जाए जाए। तो उसी चीज को मैंने यहाँ डिस्कस किया चार कि भैया हम तेरे पैसे लमसम वापस करेंगे, इंस्टॉलमेंट वापस करेंगे, जैसे भी वापस करेंगे। समझ में आई यहाँ तक बात आपको? अब सर क्वेश्चन रेज होता है कि सर डिबेंचर को जब आप किस तरीके से करेंगे, ये बात हम समझ गए। क्वेश्चन रेज होता है कि भैया आप इसके पैसे कैसे दोगे? एक हो गया हम तुम्हें डिबेंचर खरीदेंगे इस वे में, और एक है कि भैया पैसा कैसे दोगे। जैसे मैंने बोला भैया लमसम लेंगे, तो फिर आप पूछोगे सर पैसा कैसे दोगे, अब पैसा कैसे कंपनी देगी, मतलब डिबेंचर होल्डर को इससे मतलब नहीं है कि पैसा कैसे होगा, कंपनी को सोचना है। तो सोर्स कहां से होगा, सोर्स यानी एक तो हमारा अगर रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर में दो क्वेश्चन मार्क आ गया सर, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, एक तो सर आप खरीदोगे कैसे डिबेंचर, सरकार को बताना है ये बात है, ऐसा नहीं है कि हम सरकार को बिना बताए कोई काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक बार तो ये पता करना होगा कि भैया खरीदोगे कैसे, पहला चैलेंज हमारे सामने ये है। ठीक है सर, पहला चैलेंज है खरीदोगे कैसे, तो नंबर वन, तो भैया खरीदोगे कैसे, यहाँ पे चार हैं, मतलब मेथड पूछ रहे हो सर आप, जी हाँ मेथड है सर, मेथड कितने हैं, और इसमें से कई बार थ्योरी भी पूछा जाता है। सर मेथड कितने बताओ, चार। फिर दोबारा बता देता हूं मैं, कौन सा, लम सम, दूसरा ड्रॉ ऑफ लॉट, इसको कौन से वाला मेथड भी बोलते हैं, इंस्टॉलमेंट मेथड भी बोल देते हैं और सिंकिंग फंड भी बोल देते हैं। तीसरा कन्वर्जन, चौथा sir open market, open market. ये तो भैया तरीके हैं जिससे कि हम अपने डिबेंचर होल्डर के पैसे वापस करेंगे। लेकिन सर सोर्स क्या होगा आपका, आप पैसे कहाँ से दोगे? सोर्स बताओ, पैसे कहाँ से इंतजाम करोगे? तो सोर्स हमारे पास देखा जाए बेसिकली तीन सोर्स हैं। लॉ हमें तीन जगह से अलाउड करता है। पैसे तो देखो बैंक से ही देंगे, अब ऐसा कोई नहीं है कि तीन जगह से कहाँ से दोगे, कोई दूसरी कंट्री का नोट वगैरह थोड़ी देंगे, पैसे बैंक से देंगे, लेकिन उसका इंतजाम कैसे करोगे? ठीक है, सोर्स क्या है? तो एक होगा आउट ऑफ कैपिटल। सर मतलब आउट ऑफ कैपिटल का हम कोई भी एसेट्स बेच देंगे और उसके बाद फिर हम उसका क्या करेंगे, कोई भी एसेट्स बेचा और बेचने के बाद पैसे दे देंगे। सबसे जो हमारा आउट ऑफ कैपिटल कंपनी कब करती है, जब कंपनी के पास प्रॉफिट नहीं होता। ठीक है, अब सिंपल सा एग्जांपल लो, अगर मैं मान लूँ मिस्टर ए, सपोज करो मिस्टर ए है, इसका एक सन है और इसको मान लेते हैं कि एमबीए करने के लिए 20 लाख रुपए की जरूरत है। तो भैया इस 20 लाख रुपए को कैसे देगी? या तो ये हर साल जमा कर रहे होंगे अपने प्रॉफिट में से, हर साल दे देंगे। अगर हर साल नहीं कर रहे तो कोई जमीन पड़ी होगी बेच के दे देंगे। दो ही तरीके हो सकते हैं ना, कोई जमीन पड़ी होगी बेच के दे देंगे। तीसरा एक और तरीका हो सकता है कि मिस्टर ए के बिल्डिंग में ही एमबीए का कॉलेज है, तो उससे बोले भाई तेरे को बिल्डिंग ही मैंने दे दी, जा ले ले, यानी कन्वर्जन। यानी तीन मेथड हो गए। आउट ऑफ कैपिटल का मतलब क्या है कि हम उसको देंगे जो वो एसेट सोल्ड करके, कोई चिंता नहीं है एसेट्स, और जनरली बहुत कम करती है ये कंपनी, ये बहुत ज्यादा ना बेकार होता है देखा जाए तो। दूसरा दे सकते हैं हम आउट ऑफ प्रॉफिट, ठीक है, दूसरा क्या हो सकता है? और तीसरा होता है कन्वर्जन, कि हम तेरे से डिबेंचर ले लेंगे और तुम्हें क्या दे देंगे बताओ, डिबेंचर ले लेंगे और क्या दे देंगे, शेयर दे देंगे, प्रेफरेंस शेयर दे देंगे, इक्विटी। तो ये तो पैसे वापस तीन जगह से हो सकते हैं, या तो मैं अपना एसेट्स बेच के दे दूंगा, या मैं प्रॉफिट से अपना दे दूंगा, या कन्वर्जन। इसमें कोई टेंशन नहीं है, एसेट्स बेच दोगे तो जो लॉ है, जो कंपनी लॉ है, ये कहता है भाई चल ठीक है, तू एसेट्स बेच के दे देगा तो उतने एसेट्स है तो हमें कोई टेंशन नहीं है, तू डिबेंचर को जब भी वापस करेगा। एक है आउट ऑफ प्रॉफिट, तो क्या कंपनी मान लो पांच करोड़ रुपए का डिबेंचर पेमेंट करना है, तो क्या पांच करोड़ रुपए प्रॉफिट इसी साल निकाल के देगी? वो नहीं देगी। तो यहां एक क्वेश्चन मार्क लग जाता है सर, यहां एक क्वेश्चन मार्क लगता है, यहां पे हमारे दोनों एक्टिव हो जाते हैं, दोनों भाई साहब एक्टिव हो जाते हैं। कौन से भाई साहब? एक कंपनी लॉ बोर्ड और एक सेबी बोलते भाई तुम यहाँ गड़बड़ कर सकते हो, यहाँ पे गड़बड़ कर सकते हो, क्योंकि जो आउट ऑफ कैपिटल है ना, थोड़ी सी ये रिलैक्सिंग मोड है कि भाई एसेट्स पड़ा है दे देगा। अगर आपके पेरेंट्स ने मान लेते हैं आपकी स्टडी के लिए कोई कहीं इन्वेस्टमेंट कर रखा है 20 लाख रुपए का, एक कोई जमीन ले रखा है 20 लाख का कि भैया बच्चा जब एमबीए करेंगे तो दे देंगे, तो पेरेंट्स निश्चिंत है। आपने बोला पापा मुझे एमबीए करना है 20 लाख, ठीक है कर लियो, जाएगा अब जमीन बेच के दे देगा। लेकिन पेरेंट्स ने कुछ जोड़ ही नहीं रखा, धीरे धीरे करके जोड़ रहा है, तब हो जाती है कौन सी टेंशन वाली बात कि भाई कहाँ से देगा। और लास्ट टाइम पे आपके पेरेंट्स हो सकता है कि वो कंडीशन फुलफिल भी नहीं कर पाए, मतलब आपके 20 लाख में बेटा अभी भी जुगाड़ नहीं हुआ, एक साल रुक जा अगले साल कर दूंगा, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में सेबी बोलता है कि कंपनी अगर ऐसे बोलेगा कि भाई इस बार नहीं पेमेंट करूंगा अगली बार करूंगा, तो मेरा जो 20 साल वाला कंडीशन वो तो ब्रेक हो जाएगा। मान लो 20वें साल पेमेंट करना है और वो बोले यार प्लीज यार मान जाओ इस बार, इस बार पैसे हुए नहीं इकट्ठे, अगली बार देंगे, तो सेबी बोल रहा है हमारा रूल टूट रहा है। तो सेबी ने क्या कहा कि हम एक काम करेंगे, अब हर साल जब तुम प्रॉफिट कमाओगे ना तो हम तुम्हें तब से ही बोलेंगे कि अपने प्रॉफिट का ये हिस्सा थोड़ा थोड़ा जमा करो, ताकि जब 20 साल हो जाए, 10 साल हो जाए, what ever time tenure हो जाए, उतने साल में आपके पास सारा प्रॉफिट जमा हो जाए और उस प्रॉफिट को छेड़ने नहीं देंगे हम आपका। यानी सेबी अब कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस पे इंपैक्ट डालेगी, प्रॉफिट एंड लॉस पे सेबी का थोड़ा सा कब्जा आ जाएगा। मान लिया जाए, सपोज करो कि कंपनी पहले साल में कमाती है 10 लाख, फिर कमाती है 15 लाख, फिर कमाती है 5 लाख, फिर कमाती है 4 लाख। तो कंपनी और सेबी ने मिलके कहा कि भैया तू 10 लाख कमा रहा है, तू 10 लाख मत खर्च कर, मान लेते हैं इस साल तू 1 लाख रुपए जमा कर दे, मान लेते हैं इस साल तू 50,000 जमा कर दे, मान लेते हैं तू इस साल 20,000 जमा कर दे, मान लेते हैं इस साल तू 40,000 जमा कर दे, और जैसे जैसे कमाएगा ये जमा करता जा। तो जो ये पैसा जमा होगा, ये पैसा जमा करने के लिए तो कहीं ना कहीं तो इसको जमा करेगा। तो जो जमा करेगा, और ये कहां से प्रॉफिट निकाल निकाल के जमा करेगा, ये प्रॉफिट में से निकाल निकाल के जमा करेगा। और किस लिए कर रहा है ये जमा, ताकि हम डिबेंचर को रिडम्पशन के टाइम पे पैसे दे पाए। तो इसका नाम पड़ जाता है debenture redemption रिजर्व, यानी डिबेंचर को रिडम्पशन करते टाइम पे पैसे हम लौटा पाए, तो नाम क्या पड़ गया इसका, debenture redemption रिजर्व। यानी कंपनी और सेबी, कंपनी लॉ और सेबी दोनों कहता है आउट ऑफ प्रॉफिट होगा तो आपको क्या बनाना पड़ेगा, DRR, that is debenture redemption रिजर्व बनाना ही बनाना पड़ेगा। तो पहले समझो कि debenture Redemption रिजर्व क्या बला है, समझ में आ रही है? क्योंकि आपको हर साल, लेकिन यहाँ क्वेश्चन मार्क आता है कि सर एक लाख पचास हजार कुछ तो ऐसा कानून भी होना चाहिए कि इतने परसेंट आपको जमा करना होगा प्रॉफिट का, एक सर्टेन परसेंटेज का कानून होना चाहिए। तो इस पे गवर्नमेंट ना कई बार चेंज कर चुकी है शुरू से अभी तक। कई बार होता है हंड्रेड हो जाता है, कई बार पचास हो जाता है, कई बार दस हो जाता है, सबके बहुत सारे इसके अंदर रूल आ चुके हैं। लेकिन हमें पुराने क्या थे उससे क्या मतलब? तो कंपनी बोलता है कि भाई साहब दस परसेंट आपको हर साल प्रॉफिट का निकालना पड़ेगा। सेबी बोलता है भाई साहब आपको पचास परसेंट प्रॉफिट का निकालना पड़ेगा। यानी कंपनी कितना बोल रहे हैं दस, और सेबी कितना बोल रहे हैं, ये मिनिमम बोल रहा है। आपकी इच्छा है आप चालीस परसेंट निकाल लो प्रॉफिट में से। मैंने यहाँ पे दस लाख कमाया, मैं छह लाख रुपए जमा कर दूं तो कोई मना थोड़ी करेगा मेरे से, मिनिमम इतना। तो अब हमें सेबी और कंपनी का एक परसेंटेज है, लेकिन यहाँ पे भी है कि किसको ये डीआरआर बनाना है और किसको नहीं बनाना है, ये भी हमें जानने की जरूरत है। किसको डीआरआर बनाना पड़ेगा और किसको डीआरआर नहीं बनाना पड़ेगा, एक ये भी समस्या है। सर डीआरआर तो बनाओगे लेकिन आउट ऑफ प्रॉफिट, प्रॉफिट का मतलब क्या है? जनरल रिजर्व भी प्रॉफिट का पार्ट होता है, पी एंड एल भी प्रॉफिट का पार्ट होता है, सिक्योरिटी प्रीमियम भी प्रॉफिट का पार्ट होता है। तो यहाँ समझने वाली बात है सर प्रॉफिट क्या, हम वो सारी चीजें देखेंगे। सर कन्वर्जन के टाइम पे, कन्वर्जन के टाइम पे हम डिबेंचर लेंगे और क्या दे देंगे बदले में, शेयर्स दे देंगे। तो यहाँ कंपनी को टेंशन नहीं है पेमेंट लौटाने का, ठीक है। जब ये रूल बन गया तो रूल बनने के बाद बैंक ने बोला भाई हम तो बैंक हैं, हमारे पास कभी पैसे की कमी होती नहीं है, तो हम तो इजीली रिटर्न कर सकते हैं, तो हमारे प्रॉफिट से क्यों बोल रहे हो आप कम करने को? तो फिर कंपनी लॉ बोर्ड और सेबी ने कुछ सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन को बोला तुम्हें डीआरआर बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, जैसे बैंकिंग कंपनी हो गया, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो गया, हाउसिंग लोन फाइनेंस कंपनी हो गया, इंफ्रा कंपनी हो गया, कुछ कंपनी को रिलैक्सेशन दे दिया गया कि तुम्हें डीआरआर नहीं बनाना। और सेबी का एक और कंडीशन था कि भैया अगर 18 महीने के बाद पैसे वापसी करोगे तो ये डीआरआर बनाना है, अगर 18 महीने के अंदर अंदर पैसे वापसी करने का कोई प्रोविजनिंग है तो no need to create DRR. अब बच्चा परेशान हो जाता है, सर हम 10 करें कि 50 करें, तो हमें तो क्या करना है। तो हम हमेशा से ये फॉलो करके चलेंगे कंपनी को, क्योंकि हम कंपनी अकाउंट पढ़ रहे हैं, हम कॉर्पोरेट अकाउंट पढ़ रहे हैं, तो हम प्रायोरिटी बेसिस देंगे कंपनी लॉ को, नीचे नोट दे देंगे कि सेबी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग 50% भी बन सकता है। तो इसमें क्या डीआरआर बनाना है, इसके अंदर डीआरआर बनाना है? जवाब है नो। सर इसके अंदर डीआरआर बनाना है क्या एसेट्स बेचते टाइम पे? नो। तो सिर्फ एक कंडीशन में डीआरआर बनाना, और सबसे important max to max important topic यही वाला रहता है हमारा, जिसके अंदर हम डीआरआर बनाएंगे। अब क्वेश्चन मार्क आता है सर कि कौन सी कंपनी को डीआरआर बनाना है। देखो आउट ऑफ कैपिटल है अगर तो हमें डीआरआर नहीं बनाना। दो ही हो गए ना, एक आउट ऑफ कैपिटल हो गया, एक आउट ऑफ प्रॉफिट कन्वर्जन का तो क्लियर ही है। अगर आउट ऑफ प्रॉफिट है तो अगर बैंकिंग कंपनी है, हाउसिंग लोन कंपनी है, लिस्टेड कंपनी है, एनबीएफसी कंपनी है। एनबीएफसी कौन सी कंपनी होती है हमारी, जो कि फाइनेंस कॉर्पोरेशन कंपनी होती है, जिनका काम लोन देना होता है, उसको बोलते हैं एनबीएफसी कंपनी। ऐसी कंपनी को भी डीआरआर नहीं बनाना, ध्यान देना, ऐसी कंपनी को डीआरआर नहीं बनाना, नो डीआरआर। यहां पे लिस्टेड कंपनी भी आ गया है, यहां पे कौन सी कंपनी आ गई, लिस्टेड। अब जितने भी जैसे रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, ये सब लिस्टेड कंपनी है, इनको डीआरआर नहीं बनाना। सर किसको बनाना है सर? अनलिस्टेड कंपनी को डीआरआर बनाना पड़ेगा, debenture Redemption रिजर्व। और debenture Redemption रिजर्व कितना बनाना है सर? दस परसेंट, ये लॉ कहता है हमारा। लेकिन सेबी कितना परसेंट बोलते हैं? पचास बोलते हैं, ठीक है ना। सेबी कितने बोलते हैं? पचास। तो सिंपल सा है कि हमें अमाउंट कितना करना है सर डीआरआर। अभी हम सोर्स की बात नहीं करें कि डीआरआर बनाएंगे कहां से, पहले तो हम ये तो सीख ले कि भैया डीआरआर कब बनाना है और कब नहीं बनाना। अब कहां से बनाना है उसकी बात अलग है डीआरआर, क्योंकि अब हम देखते हैं, देखो कुछ लॉज के अंदर पहले से अगर मैं देखूं तो ये आपकी किताब में भी टेबल इनफैक्ट गिवन होगा जो कि लिखा है कि कब डीआरआर बनाना है और कब डीआरआर नहीं बनाना है। तो वो चीजें मैं एक बार क्लियरिफाई कर दूं। देखिए सबसे पहला रूल कहता है all India financial institution regulated by Reserve Bank of India. तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन सा हो गया? फॉर एग्जांपल आप मान लो बजाज कैपिटल या मुथूट फाइनेंस, मैं सिंपल सा एग्जांपल ले रहा हूं, जिनका काम सिर्फ लोन क्या करना होता है, देना होता है, ठीक है। बजाज कैपिटल का नाम आपने सुना होगा, जैसे आप कोई फ्रिज कुछ भी फोन वगैरह फाइनेंस करवाने जाते हो तो वो होता है। तो पब्लिक हो या फिर प्राइवेट हो, उनको डीआरआर नहीं बनाना, समझे। अगला कहता है सर बैंकिंग कंपनी। अब बैंकिंग कंपनी कौन है? एसबीआई है, आईसीआईसीआई है, एचडीएफसी है, जितने भी बैंक सुनेंगे उनको, चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो, उसको डीआरआर नहीं बनाना। तीसरा क्या कहता है? लिस्टेड कंपनी नॉन बैंकिंग हो, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जिसको एनबीएफसी कह देते हैं, यानी लिस्टेड कंपनी हो और एनबीएफसी हो, चाहे वो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी हो, अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो जो कि सेक्शन 272 क्लॉज के अंदर कवर्ड होता हो कंपनीज एक्ट 2013 के हिसाब से, चाहे वो पब्लिक हो, डिबेंचर इशू हो, प्राइवेट हो, उन किसी को भी डीआरआर नहीं, नील का मतलब है उनको बनाना ही नहीं है। तो मतलब सर सारी बातें तो बोल रहे हो नहीं बनाना, सिर्फ एक ही कंपनी को बनाना है, वो कौन सा, प्राइवेट को और अनलिस्टेड को, ठीक है ना। कहता है अनलिस्टेड कंपनी एनबीएफसी या फिर HFC housing finance company financial institution covered by this, तो चाहे पब्लिक हो, पब्लिक इशूड, कहता है ये अनलिस्टेड कंपनी। अब ये कौन सा था सर, लिस्टेड, ये कौन सा था, लिस्टेड। लिस्टेड में एनबीएफसी है तो कोई बात नहीं, नहीं बनाना। अगर अनलिस्टेड में एनबीएफसी है या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है कवर्ड बाय सेक्शन दिस, तो चाहे वो पब्लिकली हो चाहे प्राइवेटली हो, तो अगर वो पब्लिकली हुआ तो तो उसको बनाना पड़ेगा, प्राइवेटली हुआ तो ये ध्यान रखना है आपको। हालांकि पूरे क्वेश्चंस के एजेंडा की बात करें सर इतना सारा कैसे याद रखेंगे, तो मैं बताऊं तो एग्जाम में कभी भी क्वेश्चंस में जनरली पता नहीं चलता और एग्जामिनर ऐसे कभी भी नहीं कहता, आपको डीआरआर बनाना ही बनाना पड़ता है। तो इसके बाद लास्ट अदर अनलिस्टेड कंपनी, मतलब इनके अलावा जो बच गए चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट है, सबको कितना बनाना है, टेन परसेंट। उसी चीज को मैंने सिंप्लिसिटी में बताया, बैंकिंग को नहीं बनाना, हाउसिंग को नहीं बनाना, अब बैंकिंग कोई भी हो नहीं बनाना है, चाहे लिस्टेड हो अनलिस्टेड हो नहीं बनाना, लिस्टेड और एनबीएफसी को नहीं बनाना, बाकी सबको बनाना है। हाँ एनबीएफसी देखो ना यहाँ पे, यहाँ पे अगर प्राइवेट है तो नहीं बनेगा, पब्लिक है तो बनेगा, लेकिन वहां पे अनलिस्टेड होना चाहिए। अगर लिस्टेड है तो कहीं कोई भी हो नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये था हमारा कुछ इसके प्रोविजन कब बनाने। अब मैं सोर्स ऑफ डीआरआर की बात करूं तो आप सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल कर सकते हो, आप जनरल रिजर्व का इस्तेमाल कर सकते हो, आप सरप्लस का इस्तेमाल कर सकते हो, आप फ्री रिजर्व का इस्तेमाल कर सकते हो डीआरआर बनाने के लिए। और डीआरआर कब बनेगा सर? जब आप रिडम्पशन करोगे। कैसे आप करोगे? आउट ऑफ प्रॉफिट। अगर आउट ऑफ कैपिटल है तो ये कोई झंझट ही नहीं है डीआरआर का, तो ना कोई रूल देखना, और कन्वर्जन है तब भी ये झंझट नहीं है, और ना ही कोई हमें रूल देखने की जरूरत पड़ेगी। पहले यहां तक बात क्लियर हो गई आपको, ठीक है। अब सर क्वेश्चन मार्क आता है, जब पहले नहीं था, अब धीरे धीरे चीजें बदलती जाती है, तो गवर्नमेंट क्या कहते हैं, गवर्नमेंट क्या कहते हैं कि भाई आप जैसे मान लो एक एक्स वाई जेड लिमिटेड है, एक्स वाई जेड लिमिटेड है, इसका मैं कुछ डेटा प्रॉफिट का दे रहा हूं दो हज़ार दस, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार बारह, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार चौदह, मैंने मान लो ये पांच साल का डेटा दिया। इसमें इसका प्रॉफिट था प्रॉफिट था पाँच लाख, प्रॉफिट था तीन लाख, प्रॉफिट था आठ लाख, प्रॉफिट था दस लाख और प्रॉफिट था पंद्रह लाख। तो कायदे के हिसाब से X Y Z limited unlisted है, ठीक है। अगर मैं इसे कह दूँ लिस्टेड है तब तो फिर तो कोई डीआरआर का सवाल है क्या? नहीं। क्या डीआरआर बनेगा अगर लिस्टेड है तो? जवाब है सर अगर लिस्टेड है तो डीआरआर क्यों बनाओगे आप? अब जैसे ही इसमें से हम डीआरआर बनाएँगे, debenture Redemption रिजर्व, मान लो मिनिमम दस बोला है, हम पचास लेके चल रहे हैं। हम कितना लेके चल रहे हैं? पचास। तो इसका कितना बनेगा इस साल, हम कितना डालेंगे? एक मिनट, जो डीआरआर बनाना है पहले तो मुझे डिबेंचर भी लिखना पड़ेगा। जो मेरा डिबेंचर है मान लो बीस लाख का है, कितने का है? तो हमें बीस प्रॉफिट का पचास नहीं होता, हमारे डिबेंचर का पचास परसेंट, ठीक है ना। तो दस लाख बनाना है। अब दस लाख में मैंने ऐसा करा कि पूरे में, अब ऐसा नहीं है कि कैसे कैसे करोगे, दस लाख में मैं पचास परसेंट में बनाने का प्रोविजन लेके चल रहा हूँ। कितना परसेंट मैं बनाऊँगा? पचास, अपनी इच्छा से। लेकिन लॉ कितना कहता है बना लो आप, दस। मैं अपनी इच्छा से कितना बना रहा हूँ? पचास। तो पचास में मैंने करा दो लाख यहाँ निकाल लिया, एक लाख यहाँ निकाल लिया, तीन, चार लाख यहाँ निकाल लिया, सात, तीन लाख यहाँ निकाल लिया, दस, बस लास्ट वाले से नहीं निकाला। क्या हमने ये दस लाख रुपए का डीआरआर बना लिया? तो जी बना लिया। अब ये पैसे जो हैं ये हमारे पास ही हैं। ये पैसे किसके पास है? हमारे पास है। तो ये कहा गया कि भैया आपकी फाइनेंशियल प्लानिंग बेकार है। मैंने पूछा क्यों बेकार है भाई? बोला आप अपने पास पैसे रख के करोगे क्या? ये पैसे तो दो लाख के दो लाख रहेंगे, लेकिन समय के हिसाब से पैसे की वैल्यू चेंज हो जाती है। तो आप इन पैसे को इन्वेस्ट भी करो कहीं, जिससे ऐसा हो कि आपका फायदा हो जाए। आप इस पैसे को कित क्या कर दो, इन्वेस्ट कर दो। तो लॉ ने कहा कि भैया ये तो बहुत अच्छा लग रहा है हमें। तो उन्होंने कहा कि भैया अब हर एक कंपनी को मस्ट बी इन्वेस्ट करना होगा, और जिसको इन्वेस्ट करेंगे उसको बोलेंगे debenture Redemption रिजर्व इन्वेस्टमेंट। नाम देख लो, debenture Redemption इन्वेस्टमेंट। इसको शॉर्ट फॉर्म में ना मैं बोल देता हूँ डी आर आर आई होता है, ऐसे डी आर आई बोलते थे, debenture Redemption इन्वेस्टमेंट, ठीक है ना। चलो ये इन्वेस्टमेंट भी करोगे तो इन्वेस्टमेंट करने का क्या फायदा मिलेगा बताओ?
कि हमारे मान लो कि 10 लाख चाहिए तो हम 10 लाख रुपए नहीं निकालेंगे, हम उस हिसाब से पैसे निकालेंगे जो कि ब्याज लग के 10 लाख हो जाए। सपोज करो आपको बैंक वालों ने बोला आपको एक साल बाद चाहिए एक लाख नौ हजार रुपए, एक साल बाद कितने चाहिए? एक लाख नौ हजार रुपए। तो आप आज एक लाख रुपए अगर जमा करोगे तो इसके ऊपर नौ परसेंट से बैंक वाले क्या करेंगे, आपको एक लाख नौ हजार रुपए आपको दे देंगे। तो आप बताओ आप एक लाख नौ हजार की टेंशन लोगे या फिर एक लाख की टेंशन लोगे? एक लाख की ही टेंशन लोगे ना, क्योंकि एक साल बाद तो ब्याज जुड़ के मिल जाएगा। तो नाव आपको अभी दो लाख की टेंशन है तो आप दो लाख नहीं निकालोगे, आप थोड़े से कम निकालोगे। कितना कम होना चाहिए नहीं होना चाहिए वो भी हम आगे सीखेंगे कि एक ऐसा हिसाब किताब रहे कि इंटरेस्ट लगा के ही दस लाख बन जाए, वो हम आगे सीखेंगे। फिलहाल के लिए हम इसको इन्वेस्ट कर देंगे। तो इन्वेस्टमेंट में लोगों ने क्या करा, कितना करना है नहीं करना भाई पता ही नहीं लग रहा। तो लॉ कहता है कि भैया हर जो भी साल स्टार्ट होगा तो साल कब स्टार्ट होता है, एक चार को। तो बोला इन्वेस्टमेंट आपको जैसे आपने पैसे निकाल लिए कब निकाल होंगे, साल के एंड में, दैट इज इकतीस मार्च को। इकतीस मार्च से आप बोलोगे सर अगले साल हम अगस्त में कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट, तो उसका क्या फायदा हुआ? तो अपने पास ज्यादा दिन तक पैसे नहीं रखने आपने। आपने इकतीस मार्च 2023, इकतीस तीन दो हजार तेईस में आपने इन्वेस्टमेंट करा मान लेते हैं, तो आपको एक अप्रैल 2023 से लेके 30 अप्रैल 2023 यानी 30 चार तक 2023 तक आपको इन्वेस्टमेंट कर देना है। ऐसा नहीं आप बोलो यार एक काम करते हैं, आ, हम करते हैं दिसंबर 2023 में, यानी आठ महीने अपने पास पहले पैसे रख लिए और फिर करते हैं, फिर तो प्लानिंग गलत, अपने पास रख के करा क्या आपने। तो ऐसे सिचुएशन में जब आप है ना हर साल की आपको एक डीआरआई बनाना होगा, हर साल की एक तारीख से लेके तीस तारीख के बीच में। लेकिन सर परसेंटेज कितना रखना है, यहां बोला गया कि आपको पंद्रह परसेंट अमाउंट फेस वैल्यू का, पंद्रह परसेंट फेस वैल्यू का आपको डीआरआर बनाना ही बनाना है। जब आपके डीआरआर और डीआरआई दोनों होंगे तब आप रिडम्पशन के प्रोसेस में जा पाओगे, नहीं तो आपको रिडम्पशन के प्रोसेस में जाने ही नहीं दिया जाएगा और आपके ऊपर पेनल्टी लगाया जाएगा। यानी जब भी आपको डिबेंचर रिडीम्पशन करना है तो जैसे हम प्रेफरेंशियल रिडीम कर रहे थे तो पहले तैयारी करनी पड़ती थी आपका सीआरआर बनाने का, सेम ऐसे डिबेंचर रिडम्पशन करने से पहले आपको तैयारी करनी पड़ेगी किसकी, डीआरआर बनाने की और एक डीआरआई बनाने का। ठीक है, इस सब की हम एंट्री भी देखेंगे अभी, डीआरआई बनाने की करनी पड़ेगी। तो ये कब है पॉसिबल, जब हमारा आउट ऑफ क्या हो, प्रॉफिट। कैपिटल में तो ये झंझट ही नहीं है, जब डीआरआर ही नहीं है तो डीआरआई कहां से आएगा, तो कैपिटल में ये कोई भी झंझट नहीं है। तो यहाँ पे सिंपल सा लिखा है डीआरआर कितना बनाना है आपको, दस परसेंट, और डीआरआई कितने बनाने हैं आपको, पंद्रह परसेंट। कब तक बना लेना है आपको, तीस अप्रैल तक बना लेना है, एक अप्रैल से तीस। आपके मन करता है इकतीस मार्च को ही बना लो, कोई दिक्कत नहीं है।
इकतीस मार्च मतलब जैसे ही निकाला प्रॉफिट में से, अब वैसे बना लो, लेकिन वैसे कोई नहीं बनाता, अगले दिन ही बनाता है, तो एक अप्रैल की बात आ जाती है वहां पे, ठीक है ना। चलिए सर इसके कुछ बेसिक्स हम एंट्रीज को वगैरह को देख लेते हैं कि कैसे होगा। एक बेसिक सा क्वेश्चन देख लेते हैं जिसमें हम सब कुछ कवर कर लेंगे। मान लो हम एक क्वेश्चन बना लेते हैं, ठीक है, तो हम लमसम वाली पहले, हम पहले ना आउट ऑफ प्रॉफिट वाली की एंट्री सीख लेते हैं। लमसम वाले के तो सिंपल आउट ऑफ प्रॉफिट से निकल जाएगा, कन्वर्जन का टॉपिक ही अलग है बाद में, और ओपन मार्केट भी टॉपिक अलग है, वो बाद में होगा। तो सबसे पहले हम कर लेते हैं sir out of profit lump sum और आउट ऑफ प्रॉफिट वाला part. Out of profit sir, out of profit, ठीक है सर, कैसे करेंगे sir out of profit? Example मान लेते हैं X Y Z limited issue ten percent debenture rupees दस lakh and redeem out of profit surplus छह लाख, सिक्योरिटी प्रीमियम दो लाख, ये बैलेंस है। पास जर्नल, अभी हम सिर्फ सिंपल कर रहे हैं, फिर एट पार भी देखेंगे, एट डिस्काउंट भी देखेंगे, सब कुछ देखेंगे। सर एंट्री कैसे करेंगे इसकी? चलो फॉर्मेट तो वही रहता है जर्नल एंट्री का जो हमने सीखा है। सबसे पहले हमें करनी होगी तैयारी, ठीक है, क्वेश्चन को देखना। सबसे पहले तैयारी करनी होगी डीआरआर की, और डीआरआर कितने परसेंट बनाना होगा? दस।
आप दस से ऊपर भी बना सकते हो, मैं दस ही बना लेता हूँ, ठीक है। और डीआरआई कितने परसेंट बनाना होगा, पंद्रह, ठीक है। अब बच्चों के माइंड में हो सकता है सर, सर दस परसेंट बनाए तो पंद्रह कैसे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, अभी ये मान के चल रहे हैं कि मैंने दस बनाया है, पंद्रह कर सकते हैं हम पैसे का अरेंज करके, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है सबसे पहले डीआरआर बनाने का। पहली एंट्री करेंगे सर डीआरआर बनाने की, और ये हमेशा कब होगा सर, डेट की बात करें तो ये हमेशा एंड में होगा, ये हमेशा एंड में होगा। तो हम किसका पैसा लेंगे सर, हमारे पास डिबेंचर दस लाख का है, तो दस लाख का दस परसेंट कितना हुआ, एक लाख। तो मैं सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल सबसे पहले करूंगा, security premium to debenture redemption reserve DRR. Being debenture redemption reserve creates, और सर एक लाख। पहली एंट्री देखो, कोई दिक्कत, हमने क्या करा इसमें सर, डीआरआर स्टडी प्लान बता दीजिए कॉर्पोरेट अकाउंट का, ओके बताइए यहाँ तक क्लियर है। अब अगली एंट्री क्या करेंगे सर, इन्वेस्टमेंट की। तो इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हम करेंगे डी आर आई, मैंने शॉर्ट फॉर्म में बताया था वही ले रहा हूँ, D R I to bank, क्योंकि जब इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपके बैंक से पैसे निकलेंगे ना, तो टू बैंक हो जाएगा। बीइंग डी आर आई। अब जो डी आर आई होगा वो क्वेश्चन कई बार बोल देगा दस परसेंट बॉन्ड पे कर दो, पांच परसेंट बॉन्ड पे कर दो, तो डी आर आई इन्वेस्टेड हमने इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। बॉन्ड बोलेगा तो हम D R I invest in bond लिख देंगे। अब हमने दोनों काम कर लिए, लेकिन अमाउंट कितना आएगा सर डी आर आई के लिए कितना है, पहले ये दो एंट्री देख लो। पहली एंट्री किस चीज की है सर, और दूसरी एंट्री बैंक में इन्वेस्टमेंट। अब नाउ ये पता है कब हो जाएगा, ये हो जाएगा एक चार को मान लो या तीस चार को मान लो। अब हमें डिबेंचर को क्या करना होगा, डिबेंचर को मान लेते हैं कि मैं जो रिडीम कर लूंगा ठीक दो साल के बाद करने जा रहा हूं। तो जब दो साल के बाद मैं मान लो इकतीस मार्च को रिडीम कर रहा हूं, तो रिडीम अभी नहीं होगा, हमने तैयारी तो कर ली, लेकिन अब पहले हमें इसे बेचना पड़ेगा, इसको बेचना पड़ेगा। तो अब बेचेंगे जो हम इकतीस को, जिस दिन डिबेंचर रिडीम होगा उस दिन बेचेंगे। मैं कहूंगा मेरे बैंक में पैसे आ गए। अब यहाँ पे कंडीशन ये सर सस्ता बेच सकते हैं महंगा, मैं मान रहा हूँ अभी तो सिंपल ही बेच रहा हूँ, तो डीआरआई मैंने सोल्ड कर दिया, मान लो सेम पे ही बेचा है मैंने।
D R I debenture redemption investment sold, पहले ये देखो, यानी पहले क्या करना है सर, डीआरआर क्रिएट करना है, फिर क्या बनाना है, डीआरआई। अब डिबेंचर रिडीम करने जा रहे हो तो पहले डीआरआई जो कर रखा है उसको सोल्ड तो करो, तभी तो उसको पैसे दोगे आप। तो डीआरआई आपने बेच दिया। इसके बाद क्या करना पड़ेगा सर, सिंपल आप डिबेंचर होल्डर को बुला लो। अब तो अगर टेन परसेंट डिबेंचर है तो हम करेंगे ten percent debenture account debit, और तुम्हें पैसे किसको देंगे, डिबेंचर होल्डर को। पैसे किसको देंगे हम, डिबेंचर होल्डर को। Being debenture holder amount due, कितने रुपए देने हैं सर, पूरे देने हैं दस लाख। कितने देने हैं, क्योंकि डिबेंचर कितने का, पैसे तो पूरे देने होंगे। अब बच्चे ये सोचते हैं सर डीआरआई में तो डेढ़ लाख है, आप दस कैसे दे रहे हो? भाई इन्वेस्टमेंट किया था और भी पैसे पड़े होंगे कंपनी ने, वहां से निकाल के दे दिया, उसमें हमें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। अब अगली एंट्री जो करेंगे हम, लास्ट एंट्री, उसको पेमेंट कर देंगे। किसको पेमेंट करेंगे, debenture holder to bank account, debenture holder to bank account. कितनी पेमेंट करोगे सर, पूरे दस लाख पेमेंट कर देंगे। कोई नहीं मिला तो भाई नहीं मिला। और ये सारी एंट्री इकतीस तीन को ही हो जानी है। बीइंग debenture holder amount, बताइए यहां तक किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत है? सर एक लाख कैसे आया, एसपी एक लाख कैसे आया? एक लाख इसलिए आया क्योंकि दस परसेंट बनाना था और हमारे पास दो लाख पड़ा है, तो दस परसेंट एक ही लाख चाहिए। आप चाहो तो यहाँ पे दो लाख भी बना सकते हो। कोई बच्चे ने यहाँ पे तीन लाख बना के बैठा है तो हम नहीं बोलेंगे तेरा गलत हो गया, दस परसेंट से तो ऊपर ही बना रहा है ना। कोई चाहे पांच लाख बना ले तो बोले ठीक है भाई। कोई बोलता है मैं तो पूरा हंड्रेड परसेंट बना रहा हूँ, दस लाख बना ले, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन कोई बोलता है कि मैंने अस्सी हजार बनाया, अब गलत हो गया तेरा, क्योंकि टेन परसेंट तो तुझे बनाना ही बनाना है। समझ में आई बात आपको? तो ये कुछ हमारे अभी इसके अंदर प्रीमियम नहीं है। प्रीमियम जब आएगा तो एक तो इस वाली एंट्री में प्रीमियम का रिफ्लेक्शन आएगा और एक प्रीमियम को रिटर्न ऑफ भी करना पड़ता है लास्ट के अंदर, तो वो भी आ जाएगा, जैसे कि रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर में किया था। यहां तक बताइए, सेकंड एंड थर्ड एंट्री समझ नहीं आया। सेकंड एंड थर्ड एंट्री तो सबसे पहले देखो, अब हम फिर से स्टार्ट करते हैं। एंट्री की बात करें तो सबसे पहले हमें क्या करना है सर, डी आर आर बनाना है, बनाना है, जिसकी जनरल एंट्री आपने पीछे देख लिया। सर इसकी जनरल एंट्री क्या है सर, इसका सरप्लस to DRR. Sir दूसरी एंट्री क्या करोगे सर? दूसरी डीआरआई करना है, यानी इन्वेस्टमेंट करना है। सर कैसे करोगे sir? DRI to bank. Sir इसके बाद क्या करोगे? तीसरी एंट्री डीआरआई जो आपने इन्वेस्टमेंट किया इसको क्या करोगे? सोल्ड करना। आप ये समझना, ये 2010 में काम हुआ, ये 2000 आपने 11 में काम किया और ये 2015 में काम हो रहा है। ऐसे मत सोचना सर ऐसे डेबिट हुआ क्रेडिट हुआ क्या फायदा, समय अलग है इसमें। फिर क्या हो जाएगा? बैंक टू DRI, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे सर? तीसरी के बाद चौथी एंट्री debenture होल्डर का अमाउंट बुला लेंगे हम। debenture होल्डर का क्या करेंगे? अमाउंट ड्यू कर देंगे। कैसे करते हैं debenture होल्डर का? Debenture divide to debenture holder. पांचवी एंट्री क्या करेंगे सर? पांचवी में क्या करेंगे? पेमेंट की करेंगे, यानी debenture होल्डर को हम कर देंगे पेड। कैसे करोगे sir? Debenture holder to bank. कहानी खत्म। आपको रिडम्पशन ही करना था, पेमेंट जब किया तो खत्म हो गए। तो कितनी एंट्री हो गई? पांच। तो मैंने वही तो करी है, एक दो तीन चार पांच। प्रीमियम अभी इनकॉर्पोरेट नहीं किया है, प्रीमियम होगा तो एक एंट्री यहाँ पे ऐड हो जाना है, प्रीमियम डेबिट, और एक राइट ऑफ की एंट्री ऐड हो जानी है बस। बताइए क्लियर है? हम्म हम्म तो उसने ये नहीं कहा कि जितना, उसने कहा कि आपको जो इंतजाम करना है सिर्फ दस परसेंट ही इंतजाम करके रखना है, बाकी नब्बे परसेंट छोड़ दिया। हाँ एक एंट्री सही बोल रहे हो, एक चीज मिस हो गया, मैं चलो बता ही देता हूँ। जैसे डीआरआर हमने ना क्रिएट कर लिया, तो जब हम पैसे देंगे तो डीआरआर बचेगा हमारे पास, तो लास्ट एंट्री एक रह गया मेरे से डीआरआर टू जीआर, ये जनरल रिजर्व में चला जाता है, वापस जनरल रिजर्व में पहुंच जाता है ये लास्ट एंट्री, जो कि हमारा एक लाख रुपए है। ये मेरे माइंड से स्किप हो गया। तो एक बार और है छठा कि डीआरआर को खत्म करना, क्योंकि जब पैसा दे दिया तो अब क्या करेगा बैलेंस शीट में डीआरआर? आपने पैसे तो दे ही दिया, लेकिन जब इस एंट्री को करा था तो आपका मतलब आपका पास डीआरआर पड़ा हुआ है बैलेंस शीट में, तो डीआरआर तभी तक रहेगा बैलेंस शीट में जब तक debenture है। debenture गया तो डीआरआर भी गया। तो डीआरआर टू एक जीआर लास्ट में एंट्री जो मैंने बताया। लेकिन ये जो हम अगर मान लो 10 लाख रुपए का डिबेंचर है, उसमें से मैंने 4 लाख रुपए का रिडीम किया है तो तो डीआरआर बैलेंस शीट में रह सकता है। तो ये वाली एंट्री पता है कब करते हैं हम? ये वाली जो लास्ट वाली एंट्री मैंने बताया, जब हमारा पूरा डिबेंचर खत्म हो जाए, ठीक है, पूरा खत्म हो जाए, तभी हम डीआरआर को राइट ऑफ कर देते हैं, खत्म कर देते हैं, ट्रांसफर कर देते हैं जीआर में। अदरवाइज हम डीआरआर की ये वाली एंट्री ना करें तब भी चलेगा। 1.5 लाख कैसे आया? ये आया हमारा 10 लाख रुपए का, 15% बोला था ना, तो 10 लाख रुपए का डिबेंचर है, इसका 15%, 1.5 लाख, 1.5 लाख। किसी स्टूडेंट को कोई दिक्कत है तो बताइए, किसी को कोई डाउट है बताइए, किसी को कोई डाउट? क्लियर है, समझ में आ गया? तो अभी तक हमने क्या देखा, हम ज़्यादा इसको आगे लेके जाएंगे तो और ज़्यादा हैक्टिंग हो जाएगा आपके लिए, तो मैं आज की क्लास थोड़ी कम ही रख रहा हूँ। क्या क्या सीख लिया सर हमने? हमने शुरू यहाँ से किया कि सर हम डिबेंचर के अंदर क्या क्या चीज़ें सीखेंगे। तो सबसे पहले मेथड हो गए, कितने हो गए? चार। ये लमसम में होगा, ड्रॉ ऑफ लॉट होगा, कन्वर्जन होगा और एक ओपन मार्केट होगा। इंटरेस्ट की भी बात हम बाद में करेंगे। फिर हमने क्या देखा सर, इसके बाद सर पैसा वापस करना है, तो उसी चीज को मैंने घुमा फिरा के बताया। लेकिन अब यहाँ पे पॉइंट्स आ गया कि सर जब रिडम्पशन करोगे तो कहाँ से करोगे, या तो मेथड तो पता है, सोर्स तीन हो सकते हैं, या प्रॉफिट से करोगे, या कैपिटल से करोगे, या फिर कन्वर्जन। कैप कन्वर्जन और कैपिटल में डीआरआर बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर प्रॉफिट से करोगे तो डीआरआर बनाना पड़ेगा। अगर डीआरआर आप बनाते हो तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन सी कंपनी के लिए डीआरआर बनाना है और कौन सी कंपनी के लिए नहीं बनाया है। जितने भी ये लिस्ट दे रखे हैं इनके लिए कोई डीआरआर बनाने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, एक अनलिस्टेड कंपनी होगा, एनबीएफसी है, तो उसके लिए भी डीआरआर नहीं बनाना, और जितनी भी अनलिस्टेड कंपनी है तो उसके लिए डीआरआर बनाना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो ये सारा लिस्ट जो आपकी किताब में गिवन था वो समझा दिया। इसके बाद सर डीआरआर बनाओगे कहाँ से, तो ये कुछ सोर्सेस हैं आपके जहां से आपको डीआरआर बनाना है। सर डीआरआर बनाने के बाद और भी कुछ करना है, बिल्कुल आपको इन्वेस्टमेंट भी करना है, डीआरआई में इन्वेस्टमेंट करना है, debenture redemption reserve investment में कितने परसेंट करना है सर, पंद्रह परसेंट। डीआरआई डीआरआर कितना बनाना है सर, दस परसेंट। उससे रिलेटेड हमने कुछ डेट्स भी देख ली और उससे रिलेटेड जो ये पांच या छह एंट्री बन रही है ये हमने सारा कर लिया।
थोड़ा थोड़ा अभी बस है थोड़ा सा, फिर अगले चैप्टर में मैं कोशिश करूंगा थोड़ा सा और फास्ट ले जाने की। हाँ वो सब लिखा रहेगा क्वेश्चन में, क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चंस में लिखा रहेगा, ठीक है।